दोस्तों चलिए, वीडियो कट हो गया था लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप पेज नंबर आ जाइए, लेटेस्ट रिकैप्चुलेट, ठीक है, लेटेस्ट रिकैप्चुलेट में आ जाइए, वहीं से मैं आपको कुछ चीज़ें पढ़ाना चाहता हूँ। सबसे पहले कैपिटल असेट का मतलब क्या होता है, तो देखिए कैपिटल असेट का मतलब मैंने आपको बता दिया कि जो जो चीज़ें आपको जो है लिस्ट बताई, ठीक है, वीडियो से कवर कर लीजिएगा। अब आ जाइए आप जो है मैं यहाँ पे बता रहा हूँ वो चीज़ आपके ICAI Module में जिस तरीके से गिवन है उसी तरीके से चलेंगे ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। आप आ जाइए यहाँ पे पेज नंबर 428, 4.428। कैपिटल असेट का मतलब यहाँ पे देखा है कि एवरी काइंड ऑफ आपकी जितनी भी असेट्स है उसे कैपिटल असेट माना जाएगा। फिर हमने यहाँ पे बताया था कि कितनी कितनी चीज़ें एक्सक्लूड की गई है, ठीक है। इसके बाद आपका जो है रूरल एग्रीकल्चर, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी। इसके बाद शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म हमने पढ़ा था, ठीक है। और इसके बाद अब हम पढ़ेंगे transaction not regard as transfer, ठीक है, transaction not regard as transfer, उसे हमें पढ़ना है। तो आपके ICAI Module को ओपन कर लीजिए, उसमें भी एक टिक मार्क करके चलिए कि क्या-क्या चीज़ें हमने पढ़ा दी है। सबसे पहले कैपिटल असेट के बारे में हमने बढ़ा दी, पढ़ा दिया है, ठीक है। इसमें दो पॉइंट है, वो भी यहाँ पे करो, कवर कर लेता हूँ ताकि कोई दिक्कत ही ना आए। चलिए कैपिटल असेट हमने पढ़ा दिया, ठीक है। सबसे पहले मैंने कहा कि एनी काइंड ऑफ आपकी जितनी भी असेट है सारी चीज़ें। अब यहाँ पे दो चीज़ें बाकी है, वो भी यहाँ ही पे कन्वर्ट करो, कवर करवा देता हूँ ताकि एक तरीके से आप टिक मार्क कर पाए। देखिए ये तो मैंने कर दिया कि हर तरीके की असेट, असेट के बारे में भी हम देख चुके हैं कि जड़ पास वगैरह सब कुछ, ठीक है, ज्वेलरी वगैरह देख लिया हमने, रूरल एग्रीकल्चर लैंड देख लिया हमने, काफ़ी सारी चीज़ें देख ली, पर्सनल इफेक्ट सारी चीज़ें हमने देख ली कि कौन सी असेट कैपिटल असेट है और कौन नहीं। इसके बाद यहाँ पे एक और चीज़ कही गई है कि अगर कोई security held by foreign investor which has invest in such security in accordance with SEBI, SEBI के रेगुलेशन के हिसाब से अगर कोई फॉरेन इन्वेस्टर कोई सिक्योरिटी में कोई सिक्योरिटी हेल्ड करता है, ठीक है, अगर कोई फॉरेन इन्वेस्टर सेबी के रेगुलेशन के हिसाब से जितनी भी सिक्योरिटीज़ है उनमें से कोई भी सिक्योरिटी फॉरेन इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूट्स, जो आपके फॉरेन इन्वेस्टर होते हैं, फॉरेन के लोग इन शॉर्ट आप याद रखिए, तो वो लोग अगर कोई सिक्योरिटी हेल्ड करके बैठे तो उसे भी हम कैपिटल असेट कहेंगे। ऐसा क्यों किया? देखिए ऐसा इसलिए कहा गया क्योंकि वो फॉरेन इन्वेस्टर है, ठीक है। अब उनके पास से कैसे भी तरीके से कुछ ना कुछ पैसे लेने ही पड़ेंगे, ठीक है, वो हमारे देश में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो उसके पास से कुछ पैसे कमाने का बनता है। तो हमने क्या कहा कि आप जो सिक्योरिटी हेल्ड करके बैठे हो ना, वो एक तरीके से कैपिटल असेट है। और जब हम कह देते कि वो कैपिटल असेट है तो सीधी सी बात है Capital Gain निकलेगा, ठीक है, वो सेल करेंगे तब Capital Gain निकलेगा और हम उसके पास से टैक्स ले पाएँगे, ठीक है। तो हमने कह दिया कि जो भी फॉरेन इन्वेस्टर है वो जो भी सिक्योरिटी हेल्ड करके बैठे हैं उसे हम कैपिटल असेट मान लेंगे। फिर थर्ड कहा गया है कि ये आपका न्यू अमेंडमेंट है, याद रखिएगा यूलिप इंपॉर्टेंट बन जाता है जब अमेंडमेंट आता है। यूलिप में आपको कुछ भी ज़्यादा ऐड नहीं करा गया, यूलिप बेसिकली आपका फाइनल का टॉपिक है, फाइनल में आपको डिटेल में आता है। यहाँ पे छोटी सी चीज़ ऐड करी गई, क्या है छोटी सी चीज़? देखिए अपने आपने जो है एल आई पी सुना होगा, सर नहीं सुना, चलिए एल आई सी तो सुना होगा ना सर, हाँ लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ये आपने सुना है, वही है एल आई पी, ठीक है, वही कंपनी एल आई पी है हम कहते हैं। तो आपकी जो लाइफ की इंश्योरेंस के लिए आप जो प्रीमियम पे करते हो उस वो एग्जेम्प्ट होता है, आपको पता हो उस पर आपको एग्जेम्पशन मिलता है। आप मेरे साथ डिडक्शन चैप्टर में पढ़ेंगे कि अगर आप एल आई सी में जो है प्रीमियम पे करें तो उस पर आपको डिडक्शन मिलता है, ठीक है, डिडक्शन मिलता है। ऑलमोस्ट आपका जो प्रीमियम के हिसाब से वो एग्जेम्प्ट ही हो जाता है, लेकिन बहुत ज़्यादा अमाउंट आप करते हैं तो उस पर टैक्स लगता है। वो क्या है डिडक्शन, वो हम डिडक्शन चैप्टर में पढ़ेंगे। इन शॉर्ट अभी देखिए कि एल आई सी अगर आप करवाते हो उस पर आपको डिडक्शन मिलता है। तो उसी तरीके का हम कहते हैं कि U L I P, U L I P का मतलब क्या होता है? यू एल आई पी का मतलब होता है यूनिट लिंक इंश्योरेंस पॉलिसी। इसका मतलब क्या हुआ? देखिए unit link insurance policy, in unit आपका जो है आप मेरे साथ पढ़ सके यू टी आई, ठीक है, यू टी आई आप मेरे साथ अभी अभी पढ़े कि आपने जो है ट्वेल्व मंथ और बाइफर्केशन देखा, ठीक है, twelve month, twenty four month, thirty six month. उसमें जो ट्वेल्व मंथ में मैंने देखा कि लिस्टेड शेयर्स थे, यू टी आई थे। यू टी आई मतलब कि आपके जो एक तरीके से आप कहते हैं ना कि ट्रांजैक्शन यूनिट आप कहते हैं, कैसे आप कहें, हाँ शेयर मार्केट, शेयर मार्केट में आप ट्रांजैक्शन करवाते हैं, ठीक है, तो वही चीज़ है, वही यूनिट जो बेसिकली आपके जो है ऊपर नीचे होते रहते हैं उसके रेट, ठीक है, एक तरीके से मार्केट में उसे पैसे इन्वेस्ट करना इसे ही कहते हैं हम। तो यहाँ पे क्या करा गया कि लोगों ने कहा कि हम इंश्योरेंस तो करवा रहे हैं, ठीक है, लाइफ का इंश्योरेंस करवा रहे हैं, कोई ऐसा कोई हमें पॉइंट दे दो जो हमें मार्केट में इन्वेस्ट भी हो जाए, मतलब कि मार्केट के रेट के हिसाब से हम उसे प्रॉफिट भी कमा पाए और हमारा एक तरीके से इंश्योरेंस भी हो जाए, दोनों का कुछ मिक्सचर हो जाए, ऐसा कुछ बता दो। तो यहाँ पे सरकार ने कहा हम आपके लिए एक नई पॉलिसी लेके आए यू एल आई पी, ठीक है, एल आई सी तो है ही है आपके लाइफ इंश्योरेंस के लिए, आपके लिए एक और यहाँ पे पॉलिसी आ चुकी है यू एल आई पी। इसमें क्या होगा कि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं अमाउंट का, तो एक तरीके से दो फायदा करवाता है, एक तो आपका इंश्योरेंस भी हो गया लाइफ का, और दूसरा आपका हो गया वो मार्केट से रिलेट करता है, मतलब कि मार्केट में जो रेट ऊपर नीचे होते हैं उसके हिसाब से आपको प्रॉफिट भी ये दिलवाएगा, ठीक है। ये बेसिकली एक्सप्लेनेशन दी, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इररिलेवेंट है, ठीक है। एग्जाम में तो आपको सिंपली ये कहा होगा कि यू एल आई पी, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं पूछता, ठीक है, क्योंकि आपको एक्सप्लेनेशन दी भी नहीं है, फाइनल लेवल का पार्ट है। U L I P simply कहा गया है कि अगर आपने यू एल आई पी में आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है और उसका जो प्रीमियम है वो two lakh fifty thousand rupees से ज़्यादा नहीं है, ठीक है, तो वो आपका कैपिटल असेट नहीं है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा गया तो वो आपका कैपिटल असेट मान लिया जाएगा। याद रखिए, आप मान लीजिए यू एल आई पी में एक ही only one, only one policy लेके बैठे हैं या फिर दो या दो से ज़्यादा है, सबका एग्रीगेट आपका जो है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड ही होना चाहिए। ऐसा कोई नहीं है कि ये पर आपकी पॉलिसी है, नहीं, आपने दो पॉलिसी ली है तो दो पॉलिसी के लिए भी टू लाख फिफ्टी थाउजेंड की ही लिमिट है, ठीक है। एग्रीगेट टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, उससे ज़्यादा आपको जो है दिया ही नहीं गया। अगर टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा गया उसे कैपिटल असेट मान लिया जाएगा। देखिए यहाँ पे कहा गया है कि अगर यूलिप आपने परचेज करा है, इशू किया है, सॉरी आपने यूलिप इशू किया है ऑन और आफ्टर फर्स्ट फेब 2021, फर्स्ट फेब 2021 के बाद यूलिप, ऑब्वियसली यहाँ पे उस टाइम पे यूलिप का कौन से पाया, ठीक है, उससे पहले था ही नहीं तो उससे पहले क्या ही देखोगे। तो फर्स्ट फेब 2021 या फिर उसके बाद आपने जो है यूलिप में इन्वेस्टमेंट किया जिसका प्रीमियम नॉट एक्सीड, एक्सीड नहीं कर रहा है कितना टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से, तो वो कैपिटल असेट नहीं है। लेकिन अगर उससे ज़्यादा एक्सीड कर गया उसका प्रीमियम तो आपका वो कैपिटल असेट मान लिया जाएगा, यूलिप जो है यहाँ पे उसे मान लिया जाएगा। याद रखिए दो पॉलिसी है तो ऐसा नहीं है कि दो पॉलिसी है तो two lakh fifty thousand plus two lakh fifty thousand मतलब कि पाँच लाख की लिमिट हो गई, नहीं, कितनी भी पॉलिसी लिया जाए टू लाख फिफ्टी थाउजेंड की ही लिमिट है। टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड कर गया वो यूलिप का अमाउंट जो है वो आपका कैपिटल असेट मान लिया जाएगा और उस पर आपका जो है कैपिटल गेन निकाला जाएगा। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से सिर्फ और सिर्फ आपका इतना याद रखना है कि यूलिप है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट है, ठीक है, बस उससे ज़्यादा कोई यहाँ पे याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ भी गया तो आपको इतना ही आएगा, इससे ज़्यादा नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि कॉन्सेप्ट भी इतना ही गिवन है, इससे ज़्यादा कॉन्सेप्ट गिवन नहीं है। इसके बाद स्टॉक इन ट्रेड मैंने कहा, इसका एग्जाम्पल भी आपको प्रीवियस वीडियो में कह दिया। पर्सनल इफेक्ट आप सारी चीज़ें टिक कर सकते हैं, ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं। रूरल एग्रीकल्चर लैंड आपको जो है एक तरीके से मैं मॉड्यूल में आपको टिक करवा रहा हूँ कि ये ये चीज़ें हमारी कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है, ये सारी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं। इसके बाद आप आ जाइए शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, हमने बता दिया शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म किस तरीके से twelve month, twenty four month, twenty thirty six month, ठीक है, ये चीज़ें, ये आपकी चीज़ें। इसके बाद आप जो है holding period, holding period basically ये पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती। होल्डिंग पीरियड का मतलब क्या होता है, जब आपने परचेज़ करा कोई भी असेट और जब आपने सेल करा, इन बीच का टाइम हम कहते हैं होल्डिंग पीरियड है। मैं कहूँ आपने कोई लैंड परचेज़ करी है, ठीक है, तो आपने लैंड परचेज़ करी 2022 में, ठीक है, और उसे आपने सेल कर दिया 2022 में, तो कितने साल हुए सर? 10 ईयर।
यहाँ पे 2002 में आपने लैंड परचेज करी और 2022 में 20 इयर्स, तो होल्डिंग पीरियड क्या हो गया सर? कितने ईयर्स के लिए आपने जो है, कितने ईयर्स के लिए आपने जो है अपने पास ये लैंड रखी, तो ये आपका अमाउंट आ जाता है 20 ईयर्स, ठीक है। तो 20 ईयर्स के लिए आपने अपने पास अमाउंट रखी, अ, अ, ये लैंड रखी, तो उसे हम कहते हैं होल्डिंग पीरियड आपका कितना है, 20 ईयर्स का। क्लियर है? तो सिंपली यहाँ पे इस तरीके की बातें होती है। तो यहाँ पे हर एक चीज़ में, चाहे वो मैं बात करूँ आप कहे कि शेयर्स है, आप कहे कोऑपरेटिव सोसाइटी के फ्लैट्स है, हर एक चीज़ पे आपका होल्डिंग पीरियड इसी तरीके से लिया जाता है, ठीक है। होल्डिंग पीरियड पे आपका इलस्ट्रेशन 1 भी है, आप उसे देख सकते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर 1 कहाँ गया, इलस्ट्रेशन नंबर 1 ये आपको पूछा गया है, बहुत ही सिंपल होता है। देखिए कहा गया है कि आप बताइए होल्डिंग पीरियड क्या होगा। शेयर्स आपको कहा गया है कि कंपनी के कोई लिक्विडेशन कंपनी के शेयर्स हेल्ड कर रहा था, अब वो कंपनी लिक्विडेट हो गई, तो देखिए क्या होगा होल्डिंग पीरियड। तो सीधी सी बात हम कहेंगे कि परचेज आपने जब तक, जब परचेज करा उस टाइम से आपने जो है उसको ट्रांसफ़र करा, ट्रांसफ़र मतलब कि इन शॉर्ट सेल करा, तो अब ये लिक्विडेट हो रही है। लिक्विडेट मतलब कि आपको कंपलसरी आपके जो है शेयर्स लिए जा रहे हैं और उसके बदले पेमेंट किया जा रहा है। कंपनी लिक्विडेट हो रही है तो आपके ट्रांसफ़र हो रहे हैं। तो इन शॉर्ट आपको कहा जा रहा है कि जिस डेट पे आपने परचेज करे थे उस डेट से लेके आपकी जो कंपनी लिक्विडेट हो रही है उस डेट तक आपका होल्डिंग पीरियड होगा। इन शॉर्ट आपके पास ये शेयर्स जब तक रहे उसे ही हम कहते हैं होल्डिंग पीरियड। इसके बाद इसने कहा बोनस शेयर, बॉन्ड, सब कुछ सब में सेम ही है कि जब तक आपके बोनस शेयर्स आपके पास रहे उसे ही हम कहते हैं होल्डिंग पीरियड। तो देखिए यहाँ पे कहा गया फ्रॉम डेट ऑफ अलॉटमेंट, जो आपको अलॉटमेंट मतलब कि आपने परचेस करे उस डेट से लेके आपने जब तक उसे ट्रांसफ़र करा उस टाइम बीच आपका होल्डिंग पीरियड। इसके बाद फ्लैट ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी, आप किसी भी तरीके के फ्लैट में रहते हैं, ठीक है, तो आपका फ्लैट का क्या, अ, होल्डिंग पीरियड रहेगा, तो ऑब्वियसली आपने जब तक परचेस करा उसकी मेंबरशिप, ठीक है, उस वहाँ से लेके आपने उसे ट्रांसफ़र करा उस टाइम तक की आपकी जो टाइम पीरियड है, ठीक है। Period of holding shall be reckoned date of allotment, जब आपको वो फ्लैट अलॉट किया गया, और डेट ऑफ ट्रांजेक्शन ट्रांसफ़र, तो आपने जिस तरीके से ट्रांसफ़र किया उस डेट के बीच का पीरियड हम क्या कहेंगे, होल्डिंग पीरियड। तो इन शॉर्ट इलस्ट्रेशन 1 जो आपकी होल्डिंग पीरियड से रिलेट करता है, बेसिकली पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ही जनरल नॉलेज है कि जिस टाइम पीरियड तक आप अपने पास एसेट रखते हैं उसको हम कहते हैं होल्डिंग पीरियड, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे कहा गया scope and year of chargeability. तो सबसे पहले जनरल चार्जेबिलिटी की बात करता है सेक्शन 45। चार्जेबिलिटी मतलब कि यहाँ पे कहा गया एक जो फर्स्ट आपको कहा गया जनरल प्रोविजन, मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि जब आपका ट्रांसफ़र, ट्रांजेक्शन होता है, ठीक है, जब आप असेट को ट्रांसफ़र करते हैं उस वक्त उस ईयर में जो है आपकी चार्जेबिलिटी अराइज हो जाती है। फॉर एग्जांपल 2022 में आपने जो है 21 22 ले लेते हैं। 2021 22 में आपने जो है कोई असेट ट्रांसफ़र कर दी, ठीक है, और 2022 23 में आपको पेमेंट रिसीव हुआ, ठीक है। तो बताइए ट्रांसफ़र कब माना जाएगा? देखिए ट्रांसफ़र तब माना जाता है जब आपने उसे अलॉट कर दिया है, दूसरे को दे दिया है, ठीक है। तो चार्जेबिलिटी कब अराइज होगी? जिस ईयर में आपका ट्रांसफ़र होता है। देखिए यहाँ पे एनी प्रॉफिट और gain arise from the transfer of the capital asset effect in previous year, वो प्रीवियस ईयर में इफेक्ट आएगी जिस ईयर में shall be chargeable to income tax under head previous year in which the transfer took place. जब आपने उसे ट्रांसफ़र किया, उससे कोई मतलब नहीं कि आपने पेमेंट कब रिसीव हुआ, पेमेंट पहले भी रिसीव हो सकता है, पेमेंट बाद में भी रिसीव हो सकता है। हमें यहाँ पे देखना है कि वो असेट ट्रांसफ़र कब हुआ है, ठीक है। असेट ट्रांसफ़र कब हुआ, असेट ट्रांसफ़र हो गया मतलब कि आपका जो है यहाँ पे मान लिया जाएगा कि आपने जो है उसे सेल कर दिया और Capital Gain इसी साल के लिए कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। तो ईयर आपकी चार्जेबिलिटी क्या हो गई, 21 22, 21 22 में आप जो है पेमेंट कर दीजिए, चलिए ओके। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इंश्योरेंस रिसिप्ट 45 1A, ठीक है। इसे जो है अच्छे से क्लियर अंडरस्टैंडिंग दी गई है आपको जो है आपके लेटेस्ट रिकैप्चुलेट में बड़ा ही अच्छा जो है डायग्राम ड्रॉ करा गया है। अगर आप उसमें देखें तो बड़ा ही आपको जो है अच्छे से एक्सप्लेन देखने को मिलेगा। देखिए 45 1A, आप यहाँ पे आ जाइए, बड़ा ही बेहतर तरीके से आपको डायग्राम दे रखा है, तो आप यहाँ से ही पढ़े। वहाँ पे भी आप पेज नंबर लिख लीजिए, ये पेज नंबर 4.25 वहाँ से रीड करेंगे। सबसे पहले सेक्शन 45 1A, देखिए सेक्शन 45 1A क्या कहता है, कहता है कि अगर आपने इंश्योरेंस लिया हुआ है, ठीक है, और वो इंश्योरेंस आपने जो है आ, मिलता है, मतलब कि इंश्योरेंस कंपनी से आपको किसी भी तरीके का डैमेज या फिर डिटेक्ट डिस्ट्रक्शन की वजह से आपने जो है पैसा लिया है, इंश्योरेंस का पैसा मिला है आपको, तो उस इंश्योरेंस के पैसे पे आपको जो है Capital Gain माना जाएगा, कैलकुलेट होगा और Capital Gain कैलकुलेट होगा और उस पर आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि इंश्योरेंस का पैसा मिला तो तुरंत आपको जो है टैक्स पे करना है या फिर कब पे करना है। तो देखिए यहाँ पे उसका यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि देखिए इंश्योरेंस कंपनी, मैं कहता हूँ, मैंने कहा कि इंश्योरेंस कंपनी है, ठीक है, इंश्योरेंस कंपनी के पास से आपको अमाउंट लेना है, ठीक है, इंश्योरेंस कंपनी के पास से आपको जो है अमाउंट लेना है। अब ध्यान से सुनिए, आपका जब डेट या फिर मैं कहूँ ईयर, ठीक है, year on which आपका जो डैमेज हुआ है, ठीक है, उस ईयर को हम कहेंगे कि ये आपका जो है कौन सा ईयर है, ये आपका ईयर है year of transfer, year of transfer, ठीक है। जिस डेट को आपका डैमेज हुआ, ठीक है, इंश्योरेंस कंपनी को आप बताएँगे तो उस जिस ईयर में आपका डैमेज हुआ उस ईयर को हम कहेंगे कि ईयर ऑफ ट्रांसफ़र। अब जैसे कि मैंने अभी अभी आपको बताया कि डेट ऑफ ट्रांसफ़र है, उस डेट को ही आपको जो है इंश्योरेंस कम सॉरी इनकम टैक्स पे करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे जिस भी ईयर में आपका जो है ट्रांसफ़र हुआ उस ईयर में आपको जो है टैक्स पे करना था, ठीक है। लेकिन हम उसके कुछ एक्सेप्शंस देख रहे हैं कि जिस ऐसे एक्सपेंस एक्सेप्शन है ये आपके 45 के, जिसमें आपको ट्रांजैक्शन दिए गए, अलग-अलग प्रोविजन दी गई कि उसमें आपका डेट ऑफ ट्रांजैक्शन ट्रांसफ़र जो है, डेट ऑफ ट्रांसफ़र जो है वो नहीं लिया जाएगा, ईयर ऑफ ट्रांसफ़र जो है वो टैक्स के लिए नहीं लिया जाएगा, बल्कि जब आपको पेमेंट रिसीव होगा, पेमेंट रिसीव होगा तब आपका टैक्स वसूल करा जाएगा। ये ऐसे एक्सेप्शन है, ठीक है। इसमें ही हम सबसे पहले देख ले सेक्शन 45 1A, ठीक है। सेक्शन 45 1A यहाँ पे कह रहा है कि मनी रिसीव हुई है या फिर अदर कोई असेट रिसीव हुई है इंश्योरेंस कंपनी के हिसाब से, इंश्योरेंस आपने लिया था और कोई डैमेज की वजह से आपका जो है इंश्योरेंस बनता है और इंश्योरेंस कंपनी ने आपको या फिर मनी दी है या फिर कोई अदर असेट दे दी है, तो यहाँ पे आपको जो है इस पे कैपिटल गेन कैलकुलेट करना है। लेकिन देखिए ट्रांसफ़र का जो ईयर है वो तो तभी आपका मान लिया जाएगा जब आपको वो मनी या फिर असेट रिसीव हुई, लेकिन आपको टैक्स कब पे करना है जब आपको वो मनी और असेट रिसीव होती है। देखिए ट्रांसफ़र कब माना जाएगा जब डैमेज हुआ, ठीक है। ट्रांसफ़र कब माना जाएगा जब डैमेज हुआ, डैमेज हुआ उसी साल को हम ट्रांसफ़र मान लेंगे कि कंपनी को आपको जो है पैसे मिल जाएँगे, लेकिन एक्चुअल में जिस भी ईयर में पैसे मिलेंगे तब आपको टैक्स पे करना है। तो क्वेश्चन आ सकता है कि बताइए इंश्योरेंस कंपनी के पास से जो है हमारे मान लीजिए कोई असेट है वो लॉस हो गई, ठीक है, डैमेज हो गई, ओके, 2020 21 में, ठीक है, 2021 में आपको जो है पेमेंट रिसीव हुआ 2021-22 में, बताइए कौन से ईयर में आप जो है टैक्सेबिलिटी अराइज होगी। तो ईयर आपका 21-22 में अराइज होगी, 2021 में अराइज नहीं होगी, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे यही कहना चाहता है। इससे क्या फ़र्क होगा, देखिए इससे फ़र्क होगा कि आप इंडेक्सेशन जब करेंगे तो 2021-22 का करेंगे, ना कि 2021 का, ठीक है। सो इतना याद रखिए, यहाँ पे इससे रिलेटेड प्रैक्टिकल क्वेश्चन है।
इसके बाद forty five two, section forty five two, यहाँ पे कह रहा है कि ट्रांसफ़र अगर आपने किया by way of conversion by the owner of the capital asset into stock in trade. अगर आप जो है, ये इसका एग्जांपल हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है, फिर भी आपको बता रहा हूँ, कैपिटल असेट को आपने ट्रांसफ़र किया है किसमें, बिजनेस में, मतलब कि स्टॉक इन ट्रेड में। स्टॉक इन ट्रेड में अगर आप कन्वर्ट करते हैं तो सिंपली यहाँ पे याद रखिए कि previous year in which such stock in trade sold, मतलब देखिए यहाँ पे इन शॉर्ट में यहाँ पे बता देता हूँ कि यह क्या कहना चाहता है। यहाँ पे कहना चाहता है कि कैपिटल असेट को, कैपिटल असेट है आपकी, ठीक है, और कैपिटल असेट को आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं स्टॉक इन ट्रेड में, ठीक है, स्टॉक इन ट्रेड मतलब कि बिजनेस में लेके जा रहे हैं, ठीक है, स्टॉक इन ट्रेड में आपने इसे कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब समझिए कि स्टॉक इन ट्रेड में जब आपने कन्वर्ट कर दिया उस डेट तक ये आपका कैपिटल असेट था, ठीक है, तो यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक जिस डेट को आपने ट्रांसफ़र किया यहाँ तक आपका जो है कैपिटल गेन निकलेगा, ठीक है, जो इस, जिसका एग्जांपल हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है, कैपिटल गेन, ठीक है, कैपिटल गेन। और यहाँ से आप फिर आपका जो है बिजनेस का स्टार्ट हो जाता है और आप इसे सेल करते हैं, उस टाइम पे आपका जो है पीजीबीपी निकलता है, ठीक है, पीजीबीपी। लेकिन यहाँ पे कहते हैं कि ये दोनों चीज़ें तो हम ही हैं, ठीक है, कैपिटल असेट हमारे पास थी और हमारे ही बिजनेस में हम उसे लेके गए और हम यहाँ पे कैपिटल गेन कैलकुलेट करते हैं। अब मुझे ध्यान से देखना, मान लीजिए ये कैपिटल असेट थी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की, ठीक है, आपने इसे ट्रांसफ़र किया तब इसकी फे, फेयर मार्केट वैल्यू जो है वो वन लाख थी, ठीक है, वन लाख आपने थी, तो यहाँ पे मान लिया जाएगा कि आपका कैपिटल गेन कितना है फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है, डिफरेंस, डिफरेंस वन लाख की चीज़ फिफ्टी लाख की चीज़ जो है वन लाख में गई अपने बिजनेस में। अभी बिजनेस में बिकी नहीं है, बिजनेस में दी गई है, तो हमने यहाँ पे एज पर रूल यहाँ पे मान लिया गया कि फेयर मार्केट वैल्यू माइनस आपने जो जितने में खरीदी थी उसका डिफरेंस मतलब कि गेन आपका फिफ्टी थाउजेंड का हुआ है। अब कायदे से जब आपने ट्रांसफ़र कर दिया, ट्रांसफ़र को ही आपको जो है टैक्स पे करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे ओनर ने कहा, ओनर ने कहा कि गवर्नमेंट को कि सर देखिए आप कह रहे हैं कि यहाँ पे हमने जो है कैपिटल गेन निकाला है, लेकिन ये वन लाख हमें मिले कहाँ है। आप सिंपली देखो कि हमने इसे सिंपली ट्रांसफ़र किया है अपने बिजनेस में, वो ट्रांसफ़र किया है, इसने आपने कहा कि इसे कैपिटल गेन निकालेंगे फिफ्टी थाउजेंड, लेकिन हमारे हाथ में कोई पैसा थोड़ी ना मिला है, अभी असेट बिका नहीं है। असेट हम बेचेंगे, मान लीजिए असेट बेचा टू लाख रुपीज़, तब हम उसका पेमेंट कर सकते हैं कि इस पर टैक्स कैलकुलेट करें और हम उसे दे सकते हैं आपको एज अ टैक्स। लेकिन अभी जब बिका ही नहीं है तो हम आपको टैक्स कैसे पे कर सकते हैं? तो गवर्नमेंट ने भी देखा कि हाँ जी बात तो सही है, क्योंकि ये आपकी असेट आपकी ही थी और आप अपने ही बिजनेस में इसे लेके जा रहे हैं जिस पे आपका कैपिटल गेन बन रहा है, लेकिन पैसा तो अभी आपके पास मिला नहीं है, क्योंकि जब आप बिजनेस के हिसाब से इसे सेल करेंगे तब आप प्रॉफिट कमाएंगे और प्रॉफिट कमाएंगे तब आप यहाँ पे बाइफर्केट करेंगे कि कितना प्रॉफिट जो है वो सीजी का है और कितना प्रॉफिट बिजनेस का है, मतलब कि पीजीबीपी का। और जैसे ही आप प्रॉफिट अलग करेंगे उस पर टैक्स पे कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट ने भी ये देखा। तो हमने गवर्नमेंट ने क्या कहा, गवर्नमेंट ने कहा कि जिस ईयर में आप इसे ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है, स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट करते हैं, उसे हम कह देंगे कि ट्रांसफ़र का ईयर है, ठीक है। अब एज पर रूल जब आप ट्रांसफ़र करते हैं ऐसा ही टैक्स आपको पे करना पड़ता है, लेकिन गवर्नमेंट ने यहाँ पे आपको प्रोविज़न डाली गई कि जब आप उसका सेल करते हैं, ठीक है, जब आप उसका सेल करते हैं टैक्सेबिलिटी तब अराइज होगी, ठीक है, टैक्सेबिलिटी तब अराइज होगी जब आप जो है इसे बिजनेस असेट में ले जाते हैं, बिजनेस में सोल्ड करते हैं, तब आप इस चीज़ का, किसका, कैपिटल गेन का टैक्स पे करेंगे। देखिए वही चीज़ लिखी गई कि चार्जेबिलिटी फॉर टैक्स कब अराइज होगा, जिस भी ईयर में, जिस भी प्रीवियस ईयर में स्टॉक इन ट्रेड आपका सोल्ड हो जाएगा, सेल करोगे उस ईयर में अमाउंट मिल गया, सर हाँ अमाउंट मिल गया, टैक्स पे कर दो, ठीक है। लेकिन ट्रांसफ़र का ईयर कौन सा माना जाएगा, जब आप उसे स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट कर रहे हो, ठीक है, date on of such conversion, मतलब कि आप स्टॉक इन ट्रेड में जब कन्वर्ट कर रहे हो उस डेट को ट्रांसफ़र तो मान लिया जाएगा, लेकिन टैक्स पे करने में आपको जो है रिलीफ दी गई गवर्नमेंट के द्वारा कि आपको कहा गया कि जब सेल हो जाए तब टैक्स पे करना, ठीक है। बेसिकली रूल के हिसाब से तो ट्रांसफ़र को ही पे करना था, लेकिन नहीं हुआ, ठीक है, आपको रिलीफ दी गई। तो दो प्रोविज़न देखे जिसमें ट्रांसफ़र को ही पेमेंट होता है, लेकिन आपको गवर्नमेंट के द्वारा रिलीफ दी गई कि आप वहाँ पे ना करें, आपको जो है जब पैसे मिले तब करें। सबसे पहला देखा कि इंश्योरेंस कंपनी से कोई असेट मिल रहा है या फिर मनी मिल रही है, तो जब रिसीव होगा तब आप पेमेंट करें टैक्स का, तब तक पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। बेसिकली हालांकि आपका ईयर ऑफ ट्रांसफ़र तो तभी मान लिया जाएगा जब ये डैमेज हुआ, लेकिन ट्रांसफ़र के ईयर में आपको पेमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है टैक्स। टैक्स पेमेंट तब करें जब आपको इंश्योरेंस कंपनी से अमाउंट रिसीव हो, ठीक है। इसी तरीके का फोर्टी फाइव टू कब, जब यहाँ पे आप स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो कन्वर्ट कर रहे हैं तो ट्रांसफ़र तो मान लिया गया, लेकिन टैक्स पे करने की कोई ज़रूरत नहीं है। टैक्स तब पे करना जब वो बिक जाए, ठीक है, जिस भी ईयर में बिक जाए बिंदास रहो, ठीक है, तब टैक्स पे करना, ठीक है। Section forty five five, section forty five five कहता है कि ट्रांसफ़र बाय वे वो कंपलसरी एक्विजिशन, कोई गवर्नमेंट है या फिर कोई प्राइवेट अथॉरिटी है जो यहाँ पे मान लीजिए एक एग्जांपल मैं दे रहा हूँ, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, आपका हाउस है जहाँ से आपका जो है एक रोड निकलने वाला है, ठीक है, ट्रेन के लिए, ट्रेन के लिए यहाँ पे रोड निकलने वाला है, ट्रैक बनाना है, और ट्रेन के लिए जो है आपका यहाँ पे हाउस कंपलसरी एक्वायर किया गया, ठीक है, गवर्नमेंट के द्वारा। तो कंपलसरी एक्वायर किया गया तो ऑब्वियसली आपका जो है अमाउंट यहाँ पे आपको दिया जाएगा और आपका हाउस जो है कंपलसरी एक्वायर कर दिया जाएगा, ठीक है। हालाँकि गवर्नमेंट के द्वारा आपको जो है मुआवजा दिया जाएगा, पैसे दिए जाएँगे, लेकिन उसके बदले आपका हाउस ले लिया जाएगा कंपलसरी, क्योंकि वहाँ से ट्रैक निकल रहा है। आपको प्रैक्टिकल लाइफ में आपको ये देखने को मिल रहा होगा, आपने फिल्मों में भी देखा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि गवर्नमेंट तो हाउस अभी ले लेगी क्योंकि अभी ट्रैक निकालना है, पैसे जो इसका पेमेंट होता है आपको पेमेंट मिलने में डिले हो जाता है, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली आपको जो है ट्रैक तो अभी ले लेता है, ले लेते हैं गवर्नमेंट, क्योंकि अभी ट्रैक बनाना है तो आपका हाउस तो तोड़ तोड़ देंगे और वहाँ से ट्रैक निकालना स्टार्ट कर देंगे, काम चालू होगा। लेकिन पेमेंट जो है गवर्नमेंट से, पेमेंट जो है वो गवर्नमेंट से मिलने में थोड़ा सा लेट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे वही बात करी गई कि अब जो पर्सन है वो कह रहा है कि सर जी आपके पास से पेमेंट मिले तब टैक्स पे करें ना, आपने हाउस तो हमारा अभी ले लिया, हाउस ले लिया उसे हम ट्रांसफ़र का ईयर मान लेंगे क्योंकि आपने हाउस ले लिया उसे ट्रांसफ़र कर देंगे, ठीक है। तो कंपनसेशन ऑफ कंसिडरेशन डिटरमाइन और approve in instance of central government, यहाँ पे कहा गया है कि सिंपली आपने हाउस ले लिया तो उस पर ट्रांसफ़र तो मान लिया जाएगा, और एज पर रूल ट्रांसफ़र जब होता है आपको टैक्स पे करना पड़ता है। तो गवर्नमेंट ने एक प्रोविज़न और डाल दिया फोर्टी फाइव फाइव, कहते हैं कि जब आपको पेमेंट रिसीव होगा, ठीक है, पेमेंट रिसीव होगा तभी टैक्स पे करना, ठीक है। लेकिन एक और चीज़ याद रखिए कि कई बार क्या होता है गवर्नमेंट किस्तों में जो है आपको पेमेंट रिसीव करवाती है, किस्तों में पेमेंट रिसीव करवाती है। तो यहाँ पे याद रखिए कि जब आपको फर्स्ट पेमेंट रिसीव होगा तो एज अ फुल टैक्स आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। हालाँकि जब आपको पेमेंट रिसीव होगा तभी टैक्स पे करना है, ठीक है। आपने हाउस दे दिया वो ट्रांसफ़र का ईयर है, तब आपको पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं, पैसे मिले तभी करना है। लेकिन पैसे में क्या होता है कि पेमेंट आपको रिसीव होता है तो हो सकता है कि आपको इंस्टॉलमेंट में मिले, तो इंस्टॉलमेंट में कहा गया कि वहाँ पे तो आपको कंपलसरी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जब भी आपको पे होता है पूरा पेमेंट का टैक्स पे करना पड़ेगा, ठीक है, ऐसा कहा गया है। यहाँ पे आपको कोई रिलीफ नहीं है। आपको फर्स्ट इंस्टॉल मान लीजिए थ्री इंस्टॉलमेंट में आपको फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड और फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ मिले फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड, तो यहाँ पे आपको पूरा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का टैक्स पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके की बातें करेगी कि फर्स्ट इंस्टॉलमेंट रिसीव होता है पूरा पेमेंट आपको जो है टैक्स का पूरा करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे कई बार क्या होता है कि इसी में इसी में आपको यहाँ पे एक और पॉइंट एनहेंस कंपनसेशन का पॉइंट है। कौन सा? एनहेंस कंपनसेशन। अब एनहेंस कंपनसेशन का क्या मतलब होता है? एनहेंस कंपनसेशन का मतलब होता है कि कई बार क्या होता है कि आपका हाउस जा रहा है, उसके बदले मान लीजिए सरकार आपको जो है फाइव लाख रुपीज़ दे रही है, जो आपके हिसाब से ये बहुत ही कम है, आपको मिलने चाहिए आपके हिसाब से टेन लाख रुपीज़ इस तरीके से। तो आप इसके हिसाब से आप जो है लो एज पर लो आप जो है कोर्ट में जा सकते हैं, गवर्नमेंट के खिलाफ आप ये आ, केस कर सकते हैं, ठीक है। और गवर्नमेंट कोर्ट आपको जो है ज़्यादा पैसे दिलाएगा अगर आपका जो है आ, कहना सही है तो, ठीक है। और यहाँ पे आपको जो है जो भी पेमेंट रिसीव होता है एनहेंस कंपनसेशन, ठीक है, एनहेंस कंपनसेशन जो भी रिसीव होता है वो आपको जो है यहाँ पे टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन एनहेंस कंपनसेशन में आपको कहा गया है कि जब भी आपको एनहेंस कंपनसेशन रिसीव होगा तब आपको टैक्स पे करना है। यहाँ पे याद रखिए कि आपको कई बार क्या है कि कोर्ट इनिशियल कंपनसेशन रिसीव करवाती है, मतलब कि देखिए आपका क्या होता है कि आप केस लड़ रहे हैं, ठीक है, तो केस तो मान लीजिए पाँच साल तक चलेगा और पैसे की आपको आज ज़रूरत है, तो आप कोर्ट को कह सकते हैं कि सर जी टेन लाख रुपीज़ लेना बनता है, ठीक है, आप एक काम कीजिए मुझे थोड़ा सा पैसा दे दीजिए, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ दिलवा दीजिए अभी के अभी, मुझे बहुत ज़रूरत है। तो कोर्ट ये सरकमस्टांसेस देखेगा और उसे अगर सही लगेगा तो वो गवर्नमेंट को कहेगा कि अभी के अभी within week, within month, within पाँच फाइव डेज एज में भी जो भी केस है आप इसे फिफ्टी थाउजेंड दिलवाइए, बाकी का जो है केस जब फाइनल डिसीजन पे आएगा तब देखा जाएगा। तो ये जो फिफ्टी थाउजेंड अभी दिलवाए जा रहे हैं, ठीक है, इनिशियल आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ अभी दिलवाए जा रहे हैं, वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ जो है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ टैक्सेबल नहीं है। जब फाइनल आपका डिसीजन के हिसाब से पैसा मिलेगा तब भी आपका पेमेंट टैक्सेबल होगा। तो यहाँ पे उल्टा है, ऊपर देखें तो ये कंपनसेशन की बात हो रही थी, यहाँ पे एनहेंस कंपनसेशन की बात हो रही है। कंपनसेशन में क्या होता है कि फर्स्ट इंस्टॉलमेंट रिसीव हुआ पे टैक्सेबल हो जाएगा पूरे का पूरा अमाउंट। एनहेंस कंपनसेशन में क्या होता है कि इनिशियल आपको जो है फाइनल डिसीजन से पहले कुछ अमाउंट दिया जाता है जो कि आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो वो आपका तब टैक्स नहीं लिया जाता। जब फाइनल डिसीजन आ जाए, फाइनल डिसीजन आ जाए तब आपका टैक्स लिया जाता है, ठीक है। तो एनहेंस कंपनसेशन की ये कहानी है। एनहेंस कंपनसेशन में याद रखिए कभी भी कॉस्ट ऑफ एक्वासेशन जो है अमाउंट या फिर कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट नील होता है। क्यों ऐसा? तो देखिए जब आपको कंपनसेशन रिसीव होता है, ठीक है, घर के बदले कंपनसेशन, तो आपको जो है कंपनसेशन मान लीजिए फिफ्टी लाख रुपीज़ रिसीव हुआ, फिफ्टी लाख रुपीज़ रिसीव हुआ, तो इसमें से आप अपना घर का जो भी खर्चा था, मान लीजिए ten lakh rupees acquisition cost सब कुछ, ठीक है, घर आपने टेन लाख रुपीज़ में बनवाया था वगैरह वगैरह, तो वो आपने माइनस कर दिया होगा, फोर्टी लाख रुपीज़ आपने इसके हिसाब से टैक्स भी पे कर दिया होगा, ठीक है। अब आप एनहेंस कंपनसेशन रिसीव हो रहे हैं, ठीक है, तो अब देखिए सिंपली बात समझिए, कॉस्ट ऑफ एक्वासेशन और इम्प्रूवमेंट ऑलरेडी आप माइनस कर चुके हैं ऊपर जब आपको कंपनसेशन रिसीव हुआ था। अब एनहेंस कंपनसेशन के वक्त आप कुछ भी माइनस करने को बचता ही नहीं है, तो सीधी सी बात है कॉस्ट ऑफ एक्वासेशन और इम्प्रूवमेंट क्या होगा, नील होगा, ठीक है, क्योंकि आप ऑलरेडी कॉस्ट ऑफ एक्वासेशन और इम्प्रूवमेंट कंपनसेशन के वक्त माइनस कर चुके होगे, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट इंस्टॉलमेंट अब जब आप कर रहे हैं टैक्सेबल, उस टाइम पे अपना खर्चा माइनस करे होगे, वही खर्चा तो है वही कंपनसेशन, ठीक है। अच्छा, इसके बाद फोर्टी फोर फाइव ए इसमें कहा गया है, फोर्टी फोर फाइव ए इसमें कहा गया है कि आप अपनी कैपिटल असेट बीइंग लैंड और बिल्डिंग या फिर बोथ, ठीक है, आप एक इंडिविजुअल है, आप एक एच यू एफ है और आप अपनी कैपिटल असेट को, जो कैपिटल असेट है लैंड और बिल्डिंग या फिर बोथ, उससे आप जो है क्या कर रहे हैं, आप उसे agreement for developing of project provide he does not transfer his share in project on और before date of issuance of completion date. यहाँ पे कहा गया है कि क्या कर रहे हैं, आपके पास कोई लैंड है, ठीक है, आपके पास क्या है, आपके पास लैंड है, ठीक है, आप मिस्टर ए है, ठीक है, आप कौन है, मिस्टर ए, और आपके पास ये लैंड है, ठीक है, आपके पास ये क्या है, ये आपके पास लैंड है, ओके, ये आपको लैंड दिख रही होगी, आपकी लैंड है, ठीक है। अब आपने क्या किया कि आपके पास लैंड है और मिस्टर बी एक नाम के व्यक्ति है, मिस्टर बी कौन है, मिस्टर बी जो है वो बिल्डर है, उसके पास पैसे हैं, अमाउंट है, ठीक है। उन्होंने क्या कहा कि आप अपना लैंड दीजिए मुझे, ठीक है, आप अगर अपना लैंड देते हैं तो उस पर क्या होगा कि उस पर हम बिल्डिंग बनवाएंगे और बिल्डिंग बनवाएंगे और उससे पैसा कमाएंगे और आपको जो है थोड़ा सा फ़ायदा करवाएंगे। मिस्टर ए ने कहा आप बिल्डिंग बेशक बनाइए, लैंड के बदले, लैंड मैं आपको दे रहा हूँ, उसके मुझे, उसके बदले मुझे टोटल टेन फ्लैट्स चाहिए, वो आपको मुझे देना पड़ेगा, टेन फ्लैट मुझे देना पड़ेगा, बाकी का आप जो है सेल करके अपना पैसा निकाल सकते हैं। मिस्टर बी ने कहा ठीक है। मिस्टर बी ने उस लैंड पे जो है बिल्डिंग बना दी, ठीक है, ये आपकी लैंड थी, उस पर आपकी जो है बहुत बड़ी बिल्डिंग बन चुकी है, मान लीजिए यहाँ पे हंड्रेड फ्लैट बनाए गए, ठीक है, हंड्रेड फ्लैट्स आपके जो है रखे गए और हंड्रेड फ्लैट में से फिर टेन फ्लैट किसको देने हैं, मिस्टर ए को, क्योंकि उन्होंने लैंड दी थी उसके बदले टेन फ्लैट उन्हें दे दिया गया। बाकी के जो नाइन्टी फ्लैट है वो मिस्टर ए के पास रहेंगे। यहाँ पे इस तरीके का जब एग्रीमेंट होता है तो देखिए सीधी सी बात है कि मिस्टर ए को सबसे पहले अपनी लैंड देनी पड़ेगी तभी वो बिल्डिंग बना पाएगा। तो यहाँ पे ट्रांसफ़र क्या हो गया, ट्रांसफ़र कब हो गया, स्टार्टिंग में ही ट्रांसफ़र हो गया, ठीक है। तो एज पर लॉ क्या होता है, एज पर लॉ क्या कहता है, इनकम, इनकम टैक्स लॉ कहता है कि जब ट्रांसफ़र होता है पेमेंट आपको करनी पड़ेगी टैक्स की तभी। तो गवर्नमेंट को कहा गया कि देखिए सर यहाँ पे तो हमने अभी लैंड दिया है, बिल्डिंग बनेगी, बिल्डिंग के बाद उसे सेल करेंगे और सेल के बाद हम कुछ पैसा कमा पाएंगे, ठीक है। तो कम से कम हमें जो है बिल्डिंग बन जाए तब तक कि हमें जो है कुछ टाइम पीरियड दिया जाए टैक्स पे करने के लिए, क्योंकि अभी तो हम उसे बना रहे हैं। तो गवर्नमेंट ने कहा ठीक है, सेक्शन 45 फाइव ए नया लाया गया। कहा गया कि अगर आप यहाँ पे जॉइंट प्रोजेक्ट एग्रीमेंट कर रहे हैं, मतलब कि आप लैंड दे रहे हैं और दूसरा जो है बिल्डिंग बनवा रहा है, इस तरीके की काम कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या होता है कि आप जो है ट्रांसफ़र तो तब मान लिया जाएगा जब आप, अ, अपनी, अ, लैंड दे रहे हैं, ठीक है। लेकिन आपको पेमेंट टैक्स की तब करनी है जब आपको सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन रिसीव होगा। देखिए यहाँ पे सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन जब आपको रिसीव होगा तब आपको जो है उसे टैक्स पे करना है, ठीक है। सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन जब आपको रिसीव होगा तब आपको टैक्स पे करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए किस चीज़ पे, कितन, किस चीज़ पे टैक्स पे करेंगे, कितना अमाउंट, तो देखिए फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या माना जाएगा। तो यहाँ पे कहा गया कि देखिए फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन माना जाएगा कि stamp duty value of his share in project being land और बिल्डिंग या फिर दोनों है, ठीक है, लैंड है या फिर बिल्डिंग है या फिर दोनों है, उसका सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन जो भी आपका यहाँ पे डेट है उस टाइम पे स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितनी है प्लस आपको कोई एक्स्ट्रा अमाउंट रिसीव हुआ। मतलब देखिए यहाँ पे कहा गया कि मिस्टर ए ने कहा कि 10 फ्लैट मुझे चाहिए, 10 फ्लैट, ठीक है, 10 फ्लैट मिस्टर ए को रिसीव हो जाएगा। तो यहाँ पे कहा गया कि आपको या तो कोई अमाउंट मिल रही हो है, ठीक है, कोई प्रोजेक्ट में कोई शेयर मिल रहा है, यहाँ पे शेयर मिल रहा है 10 फ्लैट, तो यहाँ पे कहा गया कि जब आपको सर्टिफिकेट रिसीव होगा, सर्टिफिकेट रिसीव होगा उस डेट को इस 10 फ्लैट की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू क्या है, ठीक है। स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू का क्या मतलब होता है, स्टैम्प ड्यूटी का वैल्यू का मतलब होता है कि अथॉरिटी ने डिसाइड किया हुआ अमाउंट, अथॉरिटी कुछ डिसाइड करके अमाउंट देती है कि मतलब कि मान लीजिए इसकी अमाउंट बिल्डिंग की हो सकती है 100 करोड़, ठीक है, तो 10 फ्लैट के हिसाब से यहाँ पे अमाउंट जो होती है उसको हम कहते हैं कि आपकी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू उस अमाउंट पे आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। या फिर प्लस अगर मिस्टर ए ने कोई कैश भी रिसीव किया है, कैश या फिर, अ, जो भी अमाउंट रिसीव किया है मिस्टर बी के पास से, कि मान लीजिए कहा हो कि 10 फ्लैट चाहिए और मुझे 1 लाख रुपीज़ चाहिए, ठीक है। तो वन लाख रुपीज़ जो आपको रिसीव हुआ वो भी आपका टैक्सेबल होगा प्लस, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें आपको जो है टोटल करना है, उस पर आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। कब टैक्स पे करना है? जब आपका सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन मिल जाए, ठीक है। और सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन की डेट पे ही आपकी जो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है उस वैल्यू को ही हम कंसिडर करेंगे और प्लस आपने जो कोई कैश रिसीव किया है तो उसमें ऐड करेंगे, ठीक है। तो ये वो चीज़ें थी जब ट्रांसफ़र तो होता है लेकिन उस टाइम पे आपको टैक्स पे नहीं करना पड़ता, जब आपको कुछ ना कुछ डेट दी गई है कि उस टाइम पे आप जो है पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कहा गया है, ठीक है। इसके बाद कैपिटल असेट का मतलब ये देख चुके हैं हम, ठीक है। अब यहाँ पे मोस्टली काम ख़त्म हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ पे आप टिक मार्क कर सकते हैं चीज़ें, मैं आपको करवा देता हूँ जो जो चीज़ें ख़त्म हो चुकी है, कंप्लीट हो चुकी है। Illustration भी साथ ही कंप्लीट कर लेते हैं ताकि ख़त्म हो जाए बातें ही। सेक्शन 45 हम कंप्लीट कर चुके हैं, सेक्शन 45 हम कंप्लीट कर चुके हैं, यहाँ पे टिक मार्क आप कर सकते हैं। अभी तक का सारा काम खत्म हो चुका है। Illustration 1 देख सकते हैं, Illustration 2 भी देख चुके हैं, Illustration नंबर 3 भी देख चुके हैं और यहाँ पे ये सारी चीज़ें देख चुके हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये चीज़ भी हम देख चुके हैं, क्या ये कौन सा सेक्शन की बात करी जा रही है, यहाँ पे स्पेसिफिक एग्रीमेंट की बात करी जा रही है, इंडिया इंडिविजुअल और एच यू एफ। चलिए यहाँ पे आपको जो है बड़े ही अच्छे तरीके से आपको फॉर्मेट में दे रखा है, जो मैंने एग्जांपल दिया कि अगर आप इंडिविजुअल है और एच यू एफ है तो उसके लिए ये प्रोविज़न है। आप क्या करते हैं कि एक जॉइंटली प्रोजेक्ट वर्क करते हैं, लैंड देना और उस पर बिल्डिंग बनाना वगैरह वगैरह, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि आपको टैक्स पे करना कब है, जब आपको सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन मिलेगा, और सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन मिलेगा उस डेट को आपको टैक्स पे करना है। सवाल ये रहता है कि कितने अमाउंट पे, तो यहाँ पे कहा गया है कि स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू ले लो, जब आपका सर्टिफिकेट रिसीव होगा तो उस वैल्यू का, उस असेट का जो है स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लेना है, और प्लस आपने कोई कैश में अमाउंट रिसीव किया है तो उसे फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन माना जाएगा, उस वैल्यू पे आपको जो है टैक्स पे करना है। लेकिन फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन में से आप अपना एक्सपेंस माइनस कर सकते हैं, cost of acquisition, cost of improvement वगैरह वगैरह, ठीक है। क्वेश्चन देखेंगे तब आपको समझ में आएगा। सेक्शन 46 कहता है कि जब कंपनी लिक्विडेशन में चली जाती है तो उस टाइम पे आपको जो है कुछ ना कुछ अमाउंट दे दिया जाता है, आपका जो जितना बनता है, तो उस अमाउंट पे क्या करना है। तो यहाँ पे कहा गया है कि सबसे पहले जब कंपनी लिक्विडेट हो रही है तो सीधी सी बात है आपको पेमेंट कंपलसरी दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कहा गया है कि आपको जो है कंपनी के हाथ में कोई भी टैक्स पे नहीं बनेगा। देखिए क्यों नहीं बनेगा, क्योंकि कंपनी यहाँ पे अमाउंट नहीं दे रही, देना पड़ रहा है क्योंकि लिक्विडेट हो चुकी है। तो कंपनी के हाथ में कोई टैक्सेबिलिटी नहीं रखी गई, जो टैक्सेबिलिटी रखी गई है वो आपके शेयर होल्डर के हाथ में रखी गई, क्योंकि उन्हें अमाउंट दिया जा रहा है और उन्हें आपको जो है टैक्स पे करना है। अब टैक्स के दो तरीके थे, दो तरीके से हिसाब से आपको पे करना है टैक्स, किसको, शेयर होल्डर को। देखिए सबसे पहले तो आपको अमाउंट रिसीव होगा, ठीक है, कैपिटल गेन के हिसाब से आपको जो है अमाउंट रिसीव होगा, आपका जितना अमाउंट बनता है। तो आपको अमाउंट जो रिसीव होगा उसमें से कुछ अमाउंट जो है अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट का होगा, जिसे हम डीम्ड डिविडेंड मानेंगे, और आपका अदर सोर्स के अंदर टैक्सेबल होगा। अदर सोर्स हमें चैप्टर पढ़ना है। और दूसरा जो बाकी का अमाउंट है उसमें आपका जो है कैपिटल गेन निकलेगा। आप यहाँ पे एग्जांपल देखिए कि मान लीजिए टेन लाख रुपीज़ आपको जो है, अ, असेट भी रिसीव हो सकता है और अमाउंट भी रिसीव हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए मनी रिसीव या फिर F M U of asset, जो भी हो। मान लीजिए मैं कह रहा हूँ कि कोई एक शेयर होल्डर है मिस्टर ए, इन्हें कोई एक शेयर होल्डर है, मैं कह रहा हूँ मिस्टर ए है, ठीक है, मिस्टर ए कहते हैं कि इन्हें जो है अमाउंट एक असेट मिला गया, असेट मिला, ठीक है, मान लीजिए उसकी वैल्यू है वन लाख, ठीक है, इसकी वैल्यू कितनी है वन लाख रुपीज़। ये वैल्यू कौन सी है सर, फेयर मार्केट वैल्यू, जो मार्केट में चल रही है फेयर मार्केट वैल्यू, उसे ही कंसीडर करना होता है। इसकी वैल्यू है वन लाख। और दूसरा यहाँ पे अमाउंट रिसीव हुआ है, ठीक है, अमाउंट रिसीव हुआ है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि कंपनी क्या करती है कि आपका प्रॉफिट होता है, यहाँ पे देखिए अब कंपनी आपको डिविडेंड देती है, ठीक है। कंपनी को क्या होता है कि प्रॉफिट होता है और प्रॉफिट में से आपको कुछ पार्ट डिविडेंड देती है, देती है सर, हाँ डिविडेंड दे देती है, लेकिन कुछ पार्ट कंपनी डिविडेंड नहीं देती ऐसे सेफ्टी के लिए, सेफ्टी के लिए जो है आपको डिविडेंड नहीं देती, अपने पास रखती है। फिर आपको जो है जैसे ही डिविडेंड बढ़ जाता है आपको वो दे एज ए डिविडेंड पेमेंट दे देती है, लेकिन एज ए सेफ्टी के लिए कुछ पार्ट अपने पास रखती है। तो इसे ही हम कहते हैं कि ये जो आपका डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट है जो कंपनी के पास ही रहा था, वो उतने हिसाब से आपको जो है यहाँ पे देखा जाता है कि कितने शेयर होल्डर है और इनका कितना पार्ट बन रहा है। मान लीजिए पर शेयर होल्डर इनका, अ, मिस्टर ए ने जितने शेयर रखे हैं अपने पास, उसके हिसाब से जो है आपका डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट जो है मिस्टर ए के हिसाब से, इनके हिसाब से जो डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट है वो बन रहे हैं, मान लीजिए वो मान लीजिए बन रहे हैं थर्टी थाउजेंड, ठीक है। थर्टी थाउजेंड के हिसाब से इन्हें डिविडेंड पे करना था जो कंपनी ने अपने पास रखा था, ठीक है। तो यहाँ पे मिस्टर ए के लिए thirty thousand rupees other source का पार्ट बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे टोटल अमाउंट कितना रिसीव हुआ है मिस्टर ए को, देखिए वन लाख सिक्सटी थाउजेंड।
One lakh sixty thousand receive हुआ है, इसमें से thirty thousand rupees other source में जाएगा, क्योंकि वो आपका डिस्ट्रीब्यूबल प्रॉफिट था, कंपनी ने अपने पास रखा था, अब लिक्विडेशन हो चुका है तो वो अमाउंट आपका जो है अदर सोर्स के अंदर जाएगा। और remaining amount, remaining amount one lakh thirty thousand उसका कैपिटल गेन आएगा सी जी, और ये आपका अदर सोर्स में जाएगा ओ एस, ठीक है। ये सी जी और ओ एस, ये चीज़ आप समझ सकते हैं, ठीक है। ये ओ एस और ये आपका सी जी में जाएगा। क्लियर है, ये चीज़ आपको समझ में आई। तो वन लाख थर्टी थाउजेंड ये कौन सी चीज़ है, ये ये वाली चीज़ है जिसमें हमारा मनी और असेट की फेयर मार्केट वैल्यू वगैरह यहाँ पे है, ठीक है। और ये थर्टी थाउजेंड कहाँ पे गए, अदर सोर्स में, जो चैप्टर पढ़ना है, ठीक है। तो इन शॉर्ट ये आपको यहाँ पे कहना चाहता है कि ये अमाउंट जो है इस तरीके से बाइफर्केट होती है और फिर आपको सेल होल्डर को जो है इस तरीके से अलग-अलग हेड के अंदर आपको टैक्स पे करना पड़ता है। तो डिस्ट्रीब्यूबल एट्रीब्यूबल डिस्ट्रीब्यूशन एट्रीब्यूबल जो आपका प्रॉफिट है कंपनी का वो आपको डीम्ड डिविडेंड माना जाता है, वो डीम्ड डिविडेंड अदर सोर्स के अंदर टैक्सेबल होता है। थर्टी थाउजेंड को डीम्ड डिविडेंड माना जाएगा, ठीक है, और आपका अदर सोर्स के अंदर, और यहाँ पे आपका जो है अमाउंट माना जाएगा full value of consideration. Full value of consideration आपको वन लाख थर्टी थाउजेंड है, फिर उसमें से आप अपना कॉस्ट ऑफ एक्वाजिशन वगैरह माइनस कर सकते हैं, ठीक है, और आप अपनी कैलकुलेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ तक कंप्लीट होता है। इसके बाद अब नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो अब कल से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। सोचा था आज ही कंप्लीट कर देंगे लेकिन आज हुआ नहीं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कल से कंप्लीट कर देंगे। दो वीडियो आज अपलोड कर रहे हैं।